मैं बात करूँगा आपसे, मेरी कल्पना एक टॉपिक है if life is a tree यानी एक ज़िंदगी को मैंने एक पेड़ की तरह एक बताया है और एक जो सक्सेस का मतलब यहाँ पे ये है कि हम जो भी चीज़ पाना चाहते हैं या जो हासिल करना चाहते हैं, हो सकता है दुनिया की नज़र में वो छोटा हो, बड़ा हो, लेकिन वो हमारे लिए एक सक्सेस होता है। तो आइए बात करते हैं उस तक पहुँचने के लिए जो पॉइंट है, वो जो मायने रखते हैं, उनकी इम्पोर्टेंस के बारे में, उनके बारे में और कुछ ऐसे लोगों की स्टोरीज़ के बारे में बात करेंगे जो शायद इनके पास कुछ नहीं था या सब कुछ खो चुके थे, वो उसके बाद भी उन्होंने जो किया, जो शायद दुनिया सोच नहीं सकती है। तो उसके बारे में हम बात करेंगे। आइए हम बात करते हैं। तो फर्स्ट जो मैंने बताया है, जैसे कि फोकस फोकस की नीड सबसे पहले होती है, जिसको मैंने यहाँ पे रूट रखा है, क्योंकि जब आपका फोकस नहीं होगा ना तो आपकी चाहे स्ट्रेटजी, चाहे आपके पास जो भी साधन हो, चाहे कुछ भी हो आपके पास, लेकिन आप यहाँ तक नहीं पहुँच पाएँगे जो भी आप चाहते हैं। वहाँ तक जाने के लिए सबसे पहले ज़रूरी होता होता है फोकस, माइंड कंसंट्रेशन, हंड्रेड परसेंट आपका फोकस वहीं होना चाहिए और कहीं नहीं होना चाहिए। सेकंड बात आ जाती है हार्ड और स्मार्ट वर्किंग की तरफ। तो हार्ड और स्मार्ट वर्किंग दोनों ज़रूरी होते हैं बहुत सारी जगह। स्मार्ट वर्किंग को मैं एक बेहतरीन एग्जांपल के तरीके से समझाता हूँ। जैसे हम कोई चीज़ की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, तो वहाँ आपको विद्वान नहीं बनना, वहाँ आपको बुद्धिमान बनना है। एक स्ट्रेटजी स्ट्रेटजी के साथ एक तैयारी करनी है और उसके ऊपर चलना है, और ये हर एक प्रोफेशन में अलग अलग तरीके से लागू होता है। सिंप्लिसिटी की हम बात करते हैं, इसका बेहतरीन एग्जांपल है डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम साहब, जो अपने आप में एक किताब है, मैं तो कहता हूँ एक ग्रंथ है अपने आप में, अगर उनको समझे हम। एक सिंप्लिसिटी, एक चीज़ उन्होंने जब हासिल कर ली तो ऐसा नहीं वो रुक गए, या एक इंसान जिसमें सिंप्लिसिटी नहीं होगी ना वो एक चीज़ पर रुक जाएगा, उसके बाद और अचीव नहीं करता जाएगा। जिसके अंदर जितनी सिंप्लिसिटी होगी ना वो एक चीज़ को हासिल करने के बाद लगातार उतना ऊँचा उठता जाएगा और लोग उससे उतना ही सीखेंगे, क्योंकि सिंप्लिसिटी रहेगी उसके अंदर। और पेशेंस की हम बात करते हैं, और ए पी जे अब्दुल कलाम साहब की दो कोटेशन बहुत अच्छी मैं आपको बताना चाहूँगा कि अदम्य साहस के दो पैर हैं, एक है आपका विज़न, जो आप जिस लक्ष्य तक आप पहुंचना चाहते हो, दूसरा है आपका पक्का इरादा। और इन्होंने एक और अच्छी बात कही है कि आपके सपने जैसे होंगे आप वैसे ही बनोगे, समझ रहे हो आप, आपके जैसे सपने होंगे आप वैसे ही बनोगे, क्योंकि आप वैसा ही सोचोगे और वैसा ही करोगे। और दूसरा हम बात करते हैं पेशेंस के बारे में। पेशेंस, हम कोई भी चीज़ जब हम करने निकलते हैं तो पेशेंस बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि उस दौरान बहुत कुछ होता है हमारे साथ। और उस पेशेंस का सबसे बेस्ट एग्जांपल हम जो समझ सकते हैं दशरथ मांझी, जो आपने बिहार के दशरथ मांझी, जो आपने स्टोरी शायद सुनी होगी, जो उन्होंने पहाड़ को तोड़ा था। तो ये बिहार के गया ज़िले के गेलोर गांव में रहने वाले हैं। गेलोर से वजीरगंज जाने के लिए पहाड़ था बीच में, 360 फीट लंबा, 30 फीट चौड़ा और 25 फीट ऊंचा, जिसको इन्होंने तोड़ा था। और ये साठ साठ किलोमीटर की डिस्टेंस थी जाने के लिए, उसको इन्होंने कन्वर्ट कर दी 10 किलोमीटर में। तो ये पहाड़ तोड़ा इन्होंने 22 साल के अंदर। हम यहाँ एक साल में 10 चीज़ें प्लान कर लेते हैं, ये नहीं हो रहा तो ये करते हैं, ये नहीं ये, हमारे 10 चीज़ें चलती रहती है दिमाग में, और एक साल में तो हम पता नहीं क्या दो तीन चीज़ें छोड़ देते हैं एक साल के अंदर। तो एक 22 साल तक एक चीज़ के अंदर लगे रहना और उसको करके दिखाना दुनिया को, चाहे दुनिया आपको कुछ भी कह रही है, तो वो सीखने को मिलता है यहाँ पे दशरथ मांझी से। पेशेंस दशरथ मांझी से सीखना से बहुत अच्छा और कुछ है ही नहीं, इससे सीखना चाहिए। और दूसरा आपको मैं फोकस का एक आपको सबसे बेस्ट एग्जांपल मैं समझाता हूँ। ये जो फोकस होता है ना, जो मोटिवेशन जो आता है, ये आता है या तो आपके साथ कोई इंसिडेंट हो जाए, या आपके अंदर से आता है, या आप कोई पढ़ के आता है, या किसी को देख के आता है, या किसी की बातें सुन के आता है। तो ये वहीं से आपके अंदर आता है। और ये इनबिल्ट जब आ जाता है ना, उसके बाद ये सारी चीज़ें आपकी होती चली जाती है अपने आप। ये फोकस वहीं से आएगा, जो आपका इनबिल्ट जो मोटिवेशन होगा ना, वहीं से फोकस आएगा। और अब मैं इसके लिए आपको एक स्टोरी सुनाता हूँ कुछ। एक है अरुणिमा मैडम की स्टोरी है, जो लखनऊ से दिल्ली की तरफ ट्रेन में ग्यारह अप्रैल दो हज़ार ग्यारह, दो हज़ार ग्यारह को यात्रा कर रही थी। तो इनको चेन की स्नेचिंग के लिए इनको कुछ गुंडों ने ट्रेन से फेंक दिया। तो ये जब जब इनके पैर में चोट आई थी उस समय, तो इनके बिना एनेस्थीसिया के अस्पताल में दोनों पैर काटे गए थे और एक पैर में रोड और एक पैर आर्टिफिशियल था और स्पाइन में तीन फ्रैक्चर थे कमर के अंदर। तो ये उसके होने के बाद इन्होंने माउंट एवरेस्ट के लिए सोचा और बछेंद्री पाल जी मैडम के पास जाके बोला कि मुझे माउंट एवरेस्ट चढ़ना है। तो उन बछेंद्री पाल जी ने कहा कि माउंट एवरेस्ट मन में तो चढ़ चुकी है, सिर्फ चढ़ना बाकी है। मतलब आप ये सोचिए कि उस समय जो इतना सब कुछ बुरा होने के बाद भी ये चीज़ सोचना, जो हम सोच नहीं सकते हैं ये चीज़, और एक अचीवमेंट नहीं रही उसके बाद उनकी और अचीवमेंट रही है उसके बाद। आप उसके उनके बारे में पढ़िए और रिसर्च कीजिए। ये ये चीज़ आती है सिंप्लिसिटी से। जितना सिंप्लिसिटी उसके बाद में भी रहेगी ना, और अंदर का मोटिवेशन अंदर रहता है उसके बाद, और सीखने की भूख रहती है अंदर कि और सीखना है और करना है, तो वो वहीं से आती है। नहीं तो एक चीज़ करके आप बैठ जाते हो और ख़त्म हो जाते हो वहीं। और उसके बाद मैं आपको एक और स्टोरी, और रोंडा बर्न एक राइटर हैं बहुत अच्छे, उनकी किताब है हीरो, उसमें से मैं आपको दो चार अच्छी स्टोरी सुनाना चाहूँगा जो शायद हमें लाइफ में इंस्पिरेशन देगी कि हमारा जब कुछ सब कुछ हमारे पास नहीं हो, उसमें भी क्या चीज़ हमारे पास होती है। एक पॉल ओफेलिया नाम के व्यक्ति हैं, उनके बचपन में उनको ए डी एच डी और डिसलेक्सिया नामक एक बीमारी थी, जिसके कारण वो पढ़ लिख नहीं पाते थे बचपन से। तो सोलह साल की उम्र में उन्हें हाई स्कूल से निकाल दिया गया। अब हम होते तो हम ये सोचते हैं कि यार स्कूल से निकालने के बाद अब हम करेंगे क्या, एजुकेशन तो ख़त्म हो गई। उसके बाद उन्होंने किंकोस नामक कंपनी की स्थापना करी जो वॉशिंग, जो जीरोक्स मशीन बनाती है और मल्टी बिलियन डॉलर की कंपनी जहाँ हज़ारों लोग काम करते हैं। तो ये सीखने लायक बात है कि जब सब कुछ नहीं होने के बाद उन्होंने ये करके दिखाया है। और दूसरा है, हम बात करते हैं लैर्ड हैमिल्टन के बारे में, जो एक समुद्री लहरों के बेहतरीन सर्फर हैं। आप जब इनके बारे में पढ़िए इनके बारे में, तो इनको कई चोटें लगी, कई बार हड्डियाँ टूटी, कई बार ये समुद्र में खो गए, लेकिन फिर भी अपने लक्ष्य की तरफ लगे रहे। इतना मोटिवेशन हमें हल्का सा, हम तो सिर्फ फेल होने का डर है, मरने का डर तो है नहीं, फिर भी हम पीछे हट जाते हैं। और इनको मरने का डर होने के बाद भी ये लोग पीछे नहीं हटे, इसीलिए आज हम इनको पढ़ रहे हैं, क्योंकि इन लोगों ने कोई ऐसा करके दिखाया, इतना मोटिवेशन इनके अंदर। लैर्ड हैमिल्टन की एक दो बातें बहुत अच्छी हैं। उन्होंने कहा था कि मैंने असफलताओं से सबसे ज़्यादा सीखा, सफलताओं से नहीं। और आपको जब आप कुछ करने निकलेंगे तो आपको मना करने वाले हमेशा मिलेंगे, आपको उनका शिकार नहीं होना है, इनका ये कहना है। और ये बहुत अच्छी बात है, ये हमेशा होता है, तो हमें ये सीखना चाहिए। और दूसरा एक और एक लेन बिचली नामक महिला है, उनकी एक बहुत बेहतरीन कहानी है कि उन्हें गोद लिया गया था और सात साल की उम्र में उनकी माँ की डेथ हो गई थी।
उसके बाद उन्होंने बचपन में सोच लिया था कि मुझे विश्व में चैंपियन बनना है किसी एक फील्ड के अंदर, और उन्होंने वो सर्फिंग चुना समुद्री लहरों में, और विश्व में सात बार वो विश्व चैंपियनशिप जीत चुकी है इसके अंदर। तो ये सीखने लायक बात है कि बचपन में इतना बड़ा आशा, और वो चीज़ वो बचपन में ही सोच चुकी थी कि मुझे ये चीज़ करनी है। सोचिए आप। और उनका ये कहना था कि असफलताएँ जो होती हैं हमारी सफलता का यात्रा का एक बहुत बड़ा हिस्सा होती हैं, यानी कि असफलताएँ आपकी व्यर्थ नहीं है। दुनिया आपका हो सकता है मजाक बनाए, लेकिन सफलता सबको दिखती है, लेकिन उसके पीछे असफलताओं का ही हाथ होता है। ये सारी असफलताएँ जुड़ जाती है उस सफलता को पहुँचने के लिए। तो असफलताओं के बाद निराश मत होइए, वो आपकी सफलता का हिस्सा है। और हम बात करते हैं अब एनेस्टेजिया शोर के बारे में। ये वो महिला है जो रोमानिया से तीन साल की बच्ची को लेके कुछ करने के लिए निकली थी अमेरिका की तरफ। तो उसके बाद वहाँ इन्होंने गुजारा करने के लिए चौदह घंटे काम किया अपना गुजारा करने के लिए, और इनको कुछ भी नहीं था। इन्होंने इस्टेब्लिश की कंपनी और जो इस तरह के महिलाओं के लिए बनाती है प्रोडक्ट। और उसके बाद इन्होंने जो प्रोडक्ट बनाया, सैलून भी है इनके, विश्व में कई जगह इनका सैलून है। तो उस जब कुछ नहीं था उसके बाद इन्होंने जो अपना कारोबार इतना बड़ा फैलाया, तो ये हमको सीखने को मिलता है। और इनका ये कहना था कि जब कोई भी चीज़ आपके साथ होती है ना विपरीत परिस्थितियाँ, तो वो हंड्रेड परसेंट नेगेटिव नहीं होती है, नकारात्मक नहीं होती, वहाँ भी एक अवसर होता है, हमें सिर्फ उस अवसर को देखना होता है। मतलब आप असफलताओं के बाद निराश मत होइए, वहाँ पे भी एक अवसर है जो आपको सिर्फ उस पर नज़र होनी चाहिए, बाकी किसी भी चीज़ की तरफ आपकी नज़र नहीं होनी चाहिए। और उसके बाद हम बात करते हैं मेस्टिन किप के बारे में, जो म्यूज़िक के अंदर एग्जीक्यूटिव थे, लेकिन शराब की लत के कारण इन्हें निकाल दिया गया नौकरी से, और इसके बाद ये एक बेहतरीन राइटर बने। मेस्टिन किप का ये कहना था कि जब आपके सारे दरवाजे बंद हो जाते हैं तो भी आपका एक दरवाज़ा खुला होता है, आपकी नज़र सिर्फ उस पर होनी चाहिए। मतलब वही हो गया कहने का मतलब कि अवसर, उस अवसर को ही आपको देखना है। असफलताओं में भी एक अवसर होता है, उसके बाद भी बस आपको उसको देखना है और चलना है। और मेरा यही कहने का मतलब था, और आई होप आपको ये मेरा आइडिया और ये स्टोरीज अच्छी लगी होगी। मेरा बस इसके पीछे यही मोटो था कि कुछ ऐसे आपके सामने कहानियाँ लाऊं जिससे आपको लगे कि हाँ हमें कुछ इंस्पिरेशन कुछ अच्छा मिला है और एक अच्छा मैसेज आपके पास पहुँचे। असफलताओं के बाद आप निराश नहीं होइए, वो आपकी सफलता का ही हिस्सा होती है हमेशा, जिसको जो कोई देख नहीं पाता लेकिन आपको ये पता होती है। और ये मोटिवेशन की कहाँ से आता है ये भी मैंने आपको बता दिया, और ये जो मेरी कल्पना थी उसके बारे में मैंने आपको समझाया। आई होप आपको अच्छा लगा। धन्यवाद, thank you so much.